बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक प्रैक्टिकली हम कहते हैं कि एग्जांपल हमने ली है जो कि chain base indices using geometric mean. हमने चेन बेस इंडाइसेस तो फाइंड किए थे, बट geometric mean अगर आपको कहते हैं by using the geometric mean then find the chain indices, तो उसके लिए आपको एक मेथड को फॉलो करना पड़ता है। आज हम वो डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा स्टूडेंट, आपके पास क्वेश्चन ये है कि आपके पास ईयर्स गिवन है and commodities, four commodities given है। अब ईयर क्या गिवन है? 1991, 1992, 1993 एंड 1994। कमोडिटीज़ की जो प्राइजेज हैं that's all given for the four commodities, ठीक है। तो आपके पास जो फोर कमोडिटीज़ हैं उनको हम मेंशन करें ए बी सी डी से, उनकी जो हमारे पास प्राइजेज हैं वो गिवन है। अब स्टूडेंट, आपको पता है कि जब भी आपने link relstives फाइंड करने होते हैं तो आपने क्या करना होता है, अगर आपको बेस पीरियड नहीं गिवन तो आपने लिंक रिलेटिव क्या होता है कि आपने प्रीवियस पीरियड को एज अ बेस पीरियड लेते हुए सॉल्व करते हैं। अब लिंक रिलेटिव का जो आपको फार्मूला है, आपके पास जो लिंक रिलेटिव का फार्मूला होता है वो आपके पास क्या होता है, P N price of current year price of previous year multiply by hundred. अब स्टूडेंट, ये हमारे पास क्या फार्मूला है कि आपको फार्मूला गिवन होता है P N, it's mean price of the current year, current year price जी ना 81 है, ठीक है, एंड पी एन माइनस वन। अब देखिए ये हमारे पास क्या है, सेम रहेंगे क्योंकि हम क्या करें, प्रीवियस ईयर हमारे पास कोई भी नहीं है, हम एज एज्यूम हंड्रेड कर रहे हैं तो वो हमारे पास सेम रहेंगे। बट अगर हमने फाइंड करनी है लिंक रिलेटिव में प्राइस, तो हमारे पास प्राइस क्या है, 62 है। 62 आपने प्रीवियस प्राइस ली क्या है, 81, क्योंकि जो पी एन है it shows the current price, ये हमारे पास क्या करता है, करंट प्राइस को शो करता है, and P N minus one आपको शो करता है price of the previous year. तो प्रीवियस ईयर की क्या है हमारे पास प्राइस 81, 81 मल्टीप्लाई बाय 100। तो जो आपका आंसर आएगा for doing the solution, solve करने से, for doing using the calculator, तो आप लिखते हो 76 आपका टोटल आंसर आ जाता है। इसी तरह आपने नेक्स्ट uh, जो प्राइस है उसके लिए भी आपने सेम करना है कि आपने क्या लेना है कि 104 को लेना है, हमारे पास current year of the price आ जाएगी but divided by previous year. तो प्रीवियस ईयर यहाँ क्या है हमारे पास 62 है, divided by 62 multiply by 100। इसी तरह इसके लिए आप कैसे करोगे, करंट ईयर प्राइस आपके पास 93 है, 93 से आप डिवाइड करोगे प्रीवियस ईयर 104 मल्टीप्लाई बाय 100, तो आपके पास link relstives आ जाएंगे जो कि मैंने ऑलरेडी फाइंड करके लिख दिए हैं कैलकुलेटर, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, आपको मेथड जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा समझा सकूँ। तो ये मैंने link relstives सारे के सारे फाइंड कर लिए हैं फॉर द फोर कमोडिटीज़ की जिनकी प्राइजेस गिवन थी और आपने link रिलेटिव निकालते। क्योंकि स्टूडेंट लिंक रिलेटिव हमने क्यों फाइंड किया, देखिए <clears throat> जब भी हमने chain indices फाइंड करने हैं तो you need link relatives. तो link relstives निकालने का मेथड आपको आता है, आपको उसका फार्मूला पता है। अब स्टूडेंट हम अर्थमेटिक मीन के लिए link relative find नहीं कर रहे हैं, हम किसके लिए फाइंड कर रहे हैं, फॉर द geometric mean. अच्छा, अगर geometric mean हम फाइंड कर रहे हैं तो आपके पास geometric mean का फार्मूला क्या होता है हमारे पास, log of x divided by n। हमारे पास log of x क्या होता है, जो हमारे पास ऑब्जर्वेशन होती हैं, हमारे पास जो x वैल्यूज़ हैं, जिस तरह यहाँ पर हमारे पास ऑब्जर्वेशन क्या है, <clears throat> जैसे कि हमारे पास फोर कमोडिटीज़ हैं, उनकी जो प्राइजेज है दैट्स ऑल अबाउट ऑब्जर्वेशन। तो हमारे लिए क्या है, ऑब्जर्वेशन है, तो उनका हमने क्या लेना है, उन ऑब्जर्वेशन का हमने लॉग लेना है, लॉग लेना है। और एन जो होता है, एन आपको पता है वो क्या है, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। ये हमारे पास क्या आ जाता है, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, जिससे आप इसे टोटल डिवाइड करते हो तो आपके पास ज्योमेट्रिक। देखिए स्टूडेंट, geometric mean का फार्मूला लेते हुए अब हमने अपने आप को सॉल्व करना है, अपने क्वेश्चन को, कि हम उसे सॉल्व कैसे करेंगे। अब सिंपली हमने, पहले मैं एक बारी मेथड आपको बता देती हूँ, फिर मैं सॉल्व करके बता दूँगी। हमने कमोडिटीज़ के link relstives तो फाइंड कर लिए, अब हमें क्या करना है, हमें चाहिए लॉग ऑफ एक्स। जब आप लॉग ऑफ एक्स निकालोगे, क्योंकि अभी हमने लॉग ऑफ, अभी हमने किसी भी एक्स वैल्यूज़ का लॉग नहीं लिया, जब आपके पास लॉग ऑफ एक्स की वैल्यूज़ आ जाएंगी तो आपने क्या करना है, आपने उसका सम लेना है, क्योंकि फार्मूले में हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए सम ऑफ लॉग एक्स, कि जो लॉग आप एक्स की ऑब्जर्वेशन है उनका लॉग ले रहे हो तो उसको हमने सम करना है, समेशन करना है। तो यहाँ जितने भी लॉग लिए होंगे फॉर द फोर कमोडिटीज़, वो हमने उनका सम यहाँ लिख देना है। अच्छा स्टूडेंट, ये तो हो गया सम। अब नेक्स्ट स्टेप आपका क्या आ जाता है कि एन या otherwise K, it shows the total number of observation, कि आपने उसे डिवाइड करना है। तो हमारे पास कितनी कमोडिटीज़ हैं, one two three four, we have the four commodities. तो आपने उन आंसर को फोर कमोडिटीज़ के साथ क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है। अच्छा, अब एक और चीज़, हमारे पास अब लॉग कैसे आएगा, geometric mean कैसे आएगा, ठीक है, क्योंकि बोथ साइड लॉग होता है। तो जो लॉग होता है हमने क्या करना होता है कि अगर आपने प्रॉपरली geometric mean फाइंड करना है तो जो geometric mean के साथ लॉग होता है ना, आप उसको दूसरी तरफ ट्रांसफ़र कर देते हो। तो यहाँ तो ये लॉग होता है, बट आप जब इसे दूसरी तरफ ट्रांसफ़र करते हो तो it exchange into the anti log, anti log फिर same formula log of x divided by n and this, ठीक है। तो यहाँ हमारे पास जो ऑब्जर्वेशन आ जाएगी geometric mean के फार्मूले के, उसका हमने एंटी लॉग लेना है, देन हमारे पास geometric mean आ जाएगा। फिर मैं अगली आपको बात समझाती हूँ। chain indices तो आपको पता ही है कि इट्स अ चेन, क्योंकि हम इसके रिलेटेड एक एग्जाम्पल सॉल्व कर चुके हैं, इस वजह से मैं आपको नहीं बता रही। अच्छा स्टूडेंट, अब हमने क्या करना है, देखिए मैं इनके लॉग फाइंड करती हूँ, ठीक है। मैं कैलकुलेटर से ऑलरेडी मैंने फाइंड करके रखे हुए हैं, मैं सिर्फ इनकी वैल्यूज़ पुट कर देती हूँ, लेकिन आपने इनके लॉग्स फाइंड करने हैं। आपने कैसे फाइंड करने हैं, 81 का लॉग लेना है, 77 का लॉग लेना है। ये जो तमाम काम है ये कैलकुलेटर से होगा और आप कैलकुलेटर को यूज़ करते हो 119 का लॉग लोगे, 55 का लॉग लोगे, इस तरह इन तमाम वैल्यूज़ का जो आप लॉग लोगे उसके ऑब्जर्वेशन में आपके पास लिख देती हूँ। उसकी ऑब्जर्वेशन आपके पास क्या आएगी, फर्स्ट आएगी 1, one point nine zero eight five, then आ जाएगी one point double eight six five, then हमारे पास क्या आ जाएगा two point zero seven double five and last one is one point seven four zero four. इधर हमारे पास लॉग की क्या वैल्यूज़ आ जाएंगी one point double eight zero eight, one point eight four five one, one, two point zero double three four और यहाँ हम जो लॉग लेंगे उसकी वैल्यूज़ आ जाएंगी this one. Then आपने अगेन इनका लॉग लेना है, तो आप जब लॉग लोगे तो इसकी जो वैल्यूज़ आ जाएगी आप वो लिख दो। फिर वन सिक्सटी वन का आपने लॉग लेना है। इसी तरह आपने तमाम वैल्यूज़ जो है ना स्टूडेंट उनका आपने कैलकुलेटर से अपने लॉग फाइंड करना है। लॉग हम क्यों फाइंड करें, क्योंकि जो हमारे geometric mean का फार्मूला है उसकी रिक्वायरमेंट यही है कि हमने अपनी जो वैल्यूज़ हैं उनमें लॉग फाइंड करना है। तो स्टूडेंट ये आप खुद फाइंड करके देख लोगे, मैं वैल्यूज़ लिख रही हूँ, आप इसे कंपेयर कर लेना क्योंकि मैंने ऑलरेडी फाइंड की हुई हैं, ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो और हम जो मेन हमें मेथड समझना है हमें वो समझ में आए। अब स्टूडेंट ये तो हमारे पास आ गया लॉग की वैल्यूज़। अब हमने क्या कहा था कि जो हमारे पास वैल्यूज़ आ रही हैं लॉग्स की, उनका हमने क्या करना है, समेशन करना है। Why we do summation, sum क्यों करें, क्योंकि जो हमारे पास फार्मूला है geometric mean का, अगेन मैं लिख रही हूँ इसको, हमारे पास क्या है, आ, जो फार्मूला है वो है summation log of x divided by k लिख देती हूँ, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन के लिए यूज़ हो रहा है, एन की जगह यूज़ हो रहा है। अगर मुझे यहाँ तक, अब मुझे देखें जो रिक्वायरमेंट है ना कि लॉग ऑफ एक्स तो हमने ले लिया, हमने इधर तमाम वैल्यूज़ का क्या ले लिया है, लॉग ऑफ एक्स ले लिया। अब हमें इन्हें सम करना है। देखिए वन टू थ्री फोर, इन वैल्यूज़ को आप सम करें तो आपके पास क्या आ जाएगा, सम आप करोगे तो हमारे पास वैल्यूज़ आ जाएंगी seven, sorry seven point six one zero nine. Next आपके वैल्यूज़ क्या आ जाएंगी हमारे पास, हमारे पास आ जाएंगी जी seven point nine three two five. Then next values आपके पास क्या आ जाएगी eight point four five eight zero and last one जो आपके पास आएगी eight point double zero nine two आपके पास वैल्यूज़ आ जाएंगी। अब ये वैल्यूज़ आ गई हैं, यहाँ मैं आंसर लिख रही हूँ कि आपने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से क्या करना है, इनको डिवाइड कर देना है। स्टूडेंट नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन आपकी कितनी है हमारे पास, जो डिवाइड करके आएगा one point nine zero two seven, last one one point nine eight three one, one two point double one four five and two point double zero two three. पहले मैं यहाँ तक आपको समझा दूँ स्टूडेंट, ये मैंने वैल्यूज़ पहले से ही कैलकुलेट करके रखी हुई थी ताकि मैं आपको समझा सकूँ। कैलकुलेटर आप इजीली यूज़ कर सकते हो और आप अपनी कैलकुलेशन चेक कर सकते हो और फिर इससे कंपेयर कर सकते हो। देखिए हमने क्या किया, हमने link relstives फाइंड किए हैं क्योंकि हमें जब भी chain indices मालूम करने हैं तो हमें अपनी प्राइजेज़ को link relstives फाइंड करने पड़ते हैं। link relstives का जो फार्मूला है वो आपको पता है हमारे पास क्या होता है, P N P N minus one multiply by hundred, जिसमें आपके पास पी एन क्या है, करंट प्राइस है, पी एन माइनस वन क्या है कि करंट प्राइस से जो प्रीवियस प्राइस है, प्रीवियस ईयर के प्राइस है, आपने वो, वो लेनी है एंड मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो हमने ये तमाम वैल्यूज़ के जो पहले क्या किए हैं, link relative फाइंड करने हैं। अब Because we are choosing the average of geometric mean, तो geometric mean का फार्मूला आपके पास लॉग में आता है, ठीक है। तो आपको क्या है कि आपकी जितनी भी ऑब्जर्वेशन है आपने उसका लॉग लेना है। तो मैंने लॉग ले लिया इन सब का, ठीक है। लॉग ऑफ एक्स मतलब वैल्यू जो भी है, लॉग 81, लॉग 77, लॉग 119, लॉग 55, तो हमारे पास आंसर आ जाता है। अब फर्स्ट हमारे पास जो स्टेप है उसमें हमने क्या करना होता है, सम लेना होता है। हम फार्मूले को देखे जा रहे हैं ना, आपने सम लेना है। तो सम लेते हुए आपने इन, इनको जमा किया तो आपके पास क्या आ गया, 7.6109। इस तरह इसका सम की वैल्यू ये आ गई, ये सम आ गई, ये सम। अब हमारे पास नेक्स्ट वैल्यूज़ हमारे क्या चाहिए होती है फॉर के, मतलब नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से आपने डिवाइड करना है। अब देखिए नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन आपके पास क्या है, 1 2 3 4। How many number of observation? 4। When you do the dividing 4 you have the answer of 1.9027। इसी तरह हमने इसको भी 4 से डिवाइड किया तो आपके पास ये आंसर, इसको भी 4 से डिवाइड किया, इसको भी 4 से, तो you need या you get the answer of 1.9027, 1.9831, 2.1145 and this one. अब स्टूडेंट हमने फाइंड करना है geometric mean, ये हिस्सा तो हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है, ये हमने सॉल्व कर लिया। जब हमने geometric mean फाइंड करना है, इट्स मीन आप जी एम, अब लॉग को आप सेकंड साइड पे लेके जाओगे क्योंकि हमें सिर्फ geometric mean रिक्वायर्ड है, तो we are taking the anti log, anti log और आगे वही फार्मूला जो आपने लिखा है summation log of x divided by k, क्योंकि ये वैल्यूज़ हमारे पास आ गए। अब एंटी लॉग आपने किसका लेना है, ये जो वैल्यू है ना जो आपके पास इस फार्मूले की वैल्यूज़ आई है, इस फार्मूले की वैल्यू क्या आई है मैं वो लिख देती हूँ आपको। इसकी वैल्यू आपके पास आई है एंटी लॉग एंड 1.9027। तो जब इसका एंटी लॉग लोगे तो जो आपके पास वैल्यूज़ आएंगी वो क्या आएंगी, 79.9। तो आपने यहाँ क्या लिख देना है, 79.9। फिर नेक्स्ट में आपके पास क्या आ जाएगी, 96.2। आपने सेम प्रोसेस करना है, इसकी जगह वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करना है, ये वाली वैल्यू लगानी है। इसी तरह फिर आ जाएगा 132 point this and 100.6। तो ये हमारे पास वैल्यूज़ जो हैं, जो आपके पास वैल्यूज़ आ गई हैं इस फार्मूले का, इनका एंटी लॉग लेना है तो आपके पास ये वैल्यूज़ आ जाएंगी। अच्छा, chain indices फाइंड करना स्टूडेंट, chain indices जो आप फाइंड करते हो वो कोई डिफिकल्ट नहीं है, आप एक चेन बनाते हो। आप कैसे चेन बनाते हो वो मैं आपको बना के देती हूँ। अब देखिए स्टूडेंट, यहाँ तक तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब जब हम चेन बनाएंगे तो इट्स मीन कि आपके पास जो फर्स्ट है वहाँ तो हमारे पास यही वैल्यू रहेगी। क्यों? क्योंकि हमें चेन बनाने के लिए हमारे पास कोई प्रीवियस वैल्यू ही नहीं है, ठीक है। अब चेन आप कैसे बना रहे हो, देखो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर रहे हो, डिवाइडेड बाय 100 कर रहे हो। आप कैसे मल्टीप्लाई कर रहे हो वो मैं लिख कर बता देती हूँ। आप लिखोगे 79.9 multiply by this one 96.2 divided by 100। तो जब इसे आप सॉल्व करोगे तो जो आपके पास वैल्यूज़ आएंगी वो क्या आएंगी, 76.9, ठीक है। chain indices क्या है, देखिए chain indices mean you make chain between the values, ठीक है, आप चेन बनाते हो अपने वैल्यूज़ के दरमियान। अब देखें 79.9 आपने इस वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई किया, डिवाइडेड बाय 100 किया। अब नेक्स्ट जो हमने chain indices, ये हमारे पास वैल्यू आ गई ना, आपने इसको और इसको क्या कर देना है, मल्टीप्लाई करना है, डिवाइडेड बाय 100। हम कैसे करेंगे, 76.9 मल्टीप्लाई बाय 130.2 डिवाइडेड बाय 100। तो जो आपके पास आंसर आ जाएगा वो आपके पास क्या आएगा, हंड्रेड पॉइंट वन आ जाएगा, ठीक है। अब हमने नेक्स्ट वैल्यूज़ हमने क्या लेनी है, नहीं सॉरी इसका हंड्रेड, हाँ हंड्रेड पॉइंट वन आ जाएगा। अब हमने हंड्रेड पॉइंट वन को इस लास्ट वैल्यू के साथ क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। Hundred point one multiply by hundred point six divided by hundred, तो आपके पास क्या आंसर आ जाएगा, हंड्रेड पॉइंट सेवन। तो जो आपके chain indices हैं वो आपके पास क्या आ जाएंगे, seventy nine point nine, seventy six point nine, hundred point one, hundred point seven. These are all the chain indices. तो ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। हमने chain indices कैसे फाइंड किए हैं, अगेन स्टूडेंट आपको बता रही हूँ कि chain indices आप एक चेन बनाते हो, chain indices कैसे फाइंड करना, जो आपके पास वैल्यू होती है और नेक्स्ट आप वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई करते हो, डिवाइडेड बाय हंड्रेड करते हो। इसी तरह जो इसका आंसर है उसको नेक्स्ट वैल्यू से मल्टीप्लाई किया, डिवाइडेड बाय हंड्रेड। इस तरह इसका जो आंसर आया उसको हमने नेक्स्ट वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई किया, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, तो आपके पास chain indices आ गए। स्टूडेंट ये तो हमारा आज का क्वेश्चन था। कल इंशाल्लाह हम इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे कि Consumer Price Index Number क्या है या बजट मेथड क्या है जिसको हम सॉल्व करेंगे। I hope आपको मेरी वीडियोस पसंद आई होंगी, आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Consumer Price Index Number। अच्छा मैं इसके बारे में तो बताती हूँ आपको, लेकिन मैं एक बात बता दूँगी, इसकी डेफिनेशन फर्स्ट आप पढ़ लो फिर मैं आपको समझाती हूँ। डेफिनेशन इसकी क्या हो सकती है, Consumer Price Index Number is the most important topic in the index index number. Definition, it measure the changes in the cost of living of a person or a group of person having identical tastes. It measure the changes, ये क्या करता है, चेंजेस को मेजर करता है cost of living of a person, या तो कॉस्ट ऑफ लिविंग जैसे कि इंसान रह रहे हैं उनकी कॉस्ट क्या है, या ग्रुप ऑफ पर्सन की क्या है, हैविंग आइडेंटिकल टेस्ट है जिनके तकरीबन टेस्ट जो है मिलते जुलते हों। तो ये it's a definition of Consumer Price Index Number कि it measure the changes in the cost of living of a person or a group of person having identical tastes. अब स्टूडेंट हम क्या कहते हैं कि जो हमारे पास Consumer Price Index Number है, a Consumer Price Index Number it's also shows by CPI mean Consumer Price Index Number, ठीक है, is designed to measure changes in the composite price of specified basket of goods and service during the given period as compared with the base year. Uh, student दो C P में CPI में एक वर्ड यूज होता है basket, but it's also specify, specified that basket mean in which we have the goods and services. So we use the word of basket. अब हमारे पास क्या होता है कि Consumer Price Index Number we are comparing that we have the one basket in which we have the lots of goods and service, ठीक है। तो हम क्या कहते हैं कि जो Consumer Price Index Number है is design to measure the changes in composite price of the specified basket of goods and service during the given period as compare with the base year. कि हमारे पास इस बास्केट में जो गुड्स एंड सर्विस होती हैं हम एक स्पेसिफाइड पीरियड लेते हुए जो गिवन ईयर होते हैं उनके साथ कंपैरिजन करते हैं कि जो हमारी Consumer Price Index Number है उसमें क्या इफेक्ट पड़ा है वो हम देखने के लिए। The so-called basket would compare various commodities consumed and services received in the base period or as the given period group under the main headings. अच्छा स्टूडेंट, अब ये जो बास्केट है जिसमें हम क्या कहते हैं कि we have the basket in consumer price index number, but in which basket we have the goods and services, but वो गुड एंड सर्विसेज जो हैं उनमें हमारे पास डिफरेंट मेन हेडिंग्स आ जाती हैं जिनकी हम क्या करते हैं प्राइजेज को क्या करते हैं मेजर करते हैं, उनको हम डिफ़ाइन करते हैं ताकि हम हमें पता चले कि जो हम हमारी जो सोसाइटी है उसमें क्या चेंजेस आ रही हैं, कि कंज्यूमर जो यूज़ कर रहे हैं कमोडिटीज़ या सर्विसेज जो ले रहे हैं तो उसके लिए क्या पॉलिसीज़ जो है वो गवर्नमेंट अप्लाई कर सकती है, तो that's useful for the government. तो हम क्या कहते हैं जो गुड्स एंड सर्विसेज हम ले रही हैं उसमें हम कहते हैं कि फूड एंड बेवरेजेस आ सकते हैं, क्लॉथिंग आ जाता है, फ्यूल एंड लाइटिंग आ सकता है, हाउसिंग है, सर्विसेज हैं। तो इसकी जो डेफिनेशन है हम कहते हैं कि measure the changes in the cost of living of a person और a group of person having the identical tastes for goods. अच्छा, अब consumer price index number जो है वो हम उसको कहते हैं हाउस होल्ड बजट प्राइस भी कहते हैं और रिटेल प्राइस index number कहते हैं। अच्छा student, household budget index number क्यों कहते हैं? देखिए, we are discussing about good commodities services. अब इसमें हम गुड्स में क्या ले रहे थे? हम ले रहे थे जी फ्यूल, लाइटिंग, ठीक है, क्लॉथिंग, एक्स्ट्रा जो भी चीज़ ले रहे हैं। तो देखें ये हमारे पास क्या है कि हमारे पास हाउस होल्ड बजटिंग हम इसको कहते हैं, index number भी कहते हैं। हम इसको क्या कहते हैं? Household budgeting index number. आप इसको household budgeting index number भी कहते हो। Consumer price index number हमें क्या बताते हैं कि we suppose we have the basket, कि हमारे पास एक बास्केट है in which we have the goods and services, और हमने क्या करना होता है, जिस तरह फ्यूल, लाइटिंग, क्लॉथिंग, एक्स्ट्रा चीज़ें आती हैं हाउस होल्ड बजटिंग में, तो हम इनको क्या कहते हैं, इनकी प्राइजेस को मालूम करते हैं। इस वजह से हम इसकी डेफिनेशन लेते हैं कि it measure the changes in the cost of living of a person और a group of person having identical tastes, कि हम उन जो cost of living of the person है और ग्रुप ऑफ पर्सन है उनकी चेंजेस को मेजर करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, consumer price index number. अब स्टूडेंट अगर हम कहते हैं कि construction of the consumer price index number के जो स्टेप्स हमने लेने हैं for making the consumer price index number, तो वो क्या होना चाहिए? तो फोर स्टेप्स हैं, मैं लिख देती हूँ और फिर मैं उनको एक्सप्लेन भी करती हूँ आपके पास। फर्स्ट हमारे पास जो स्टेप है वो हमारे पास फर्स्ट स्टेप क्या है, स्कोप। अब ये मैं आपको बताती हूँ कि ये हमें क्या बताएगा। सेकंड स्टेप जो हमारे पास आ जाएगा वो हम कहते हैं कि household budgeting inquiry, inquiry आपके पास क्या है कि household budgeting इंक्वायरी। अब स्टूडेंट मैंने अभी आपको बताया है कि जो consumer price index number है it's the second name of household budgeting index number. अब ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी कि हम इसे क्यों कहते हैं। थर्ड हमारे पास आ जाता है piece data and fourth one is the last one computation of index, कि इस index number को हम कंप्यूट कैसे करते हैं, मालूम कैसे करते हैं। तो कंप्यूटेशन ऑफ हमारे पास क्या आ जाएगा, इंडेक्स। अब student first of all we are discussing about the scope. अच्छा, स्कोप हमारे पास क्या है? The first step is to clarify specific the category of the people and locality where the people are living. ठीक है, हमें सबसे पहले क्या बताना है, category of people, specify the category of people and locality. हम इसमें क्या करते हैं, specify category, category of people, people और लोकेलिटी। स्टूडेंट ये नेम से ही हमें पता चल रहा है। देखिए हमने स्कोप, सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट स्टेप है हमने देखना है कि <coughs> हमने स्पेसिफाई कर, स्पेसिफाइड करना है <coughs> सॉरी कि वहाँ कैटेगरी ऑफ पीपल क्या है, लोकेलिटी क्या है, कि आपके जो पीपल हैं उनका आ, क्या है कि स्कोप कितना है, ठीक है, वो क्या खर्च करते हैं, वो किस लोकेलिटी में रह रहे हैं, वो इंडस्ट्रियल एरिया में रह रहे हैं, अर्बन में रह रहे हैं। तो that's mean specify category of people and locality. हमारे पास फर्स्ट स्टेप क्या है, the first step is to clearly specify the category of people and the locality where they reside as the consumer price index number relates to a particular segment of population such as, अब कैसे हम कैसे उसको डिफाइन कर सकते हैं कि वो लो सैलरीड एम्प्लॉयज़ हैं, टीचर्स हैं, स्कूल टीचर हैं, इंडस्ट्रियल वर्कर्स हैं, दैट्स ऑल इंक्लूड। अच्छा स्टूडेंट, और एक और चीज़ हम कहते हैं कि as far as possible a homogeneous group of person, person who have the identical patterns of living is concerned. अब देखिए यहाँ हम क्या फाइंड करें, पहले तो मैं आपको वर्ड बता दूं कि होमोजीनियस क्या है और हेट्रोजीनियस क्या है। होमोजीनियस स्टूडेंट, होमोजीनियस मीन आपके जो पीपल हैं जो उस कैटेगरी में आ रहे हैं वो एक ही जैसे हैं, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं होमोजीनियस। हेट्रोजीनियस होता है कि डिफरेंट हो। तो आपने जो फर्स्ट स्टेप है उसमें हम क्या कहते हैं, specify the category of people and locality, कि हम उन पीपल्स की कैटेगरी को लैदा करते हैं। क्या उस सोसाइटी में जो हम ग्रुप सेलेक्ट कर रहे हैं जहाँ से अपने consumer price index number find करना है, उसका पहला स्टेप ये कि आपने देखना है कि वहाँ क्या स्कूल टीचर्स रहते हैं, वहाँ इंडस्ट्रियल वर्कर्स रहते हैं, किस किस्म के लोग रहते हैं, तो वो जो कैटेगरी ऑफ पीपल है ना आपने वो डिफाइन करनी है। फिर लोकेलिटी कि वहाँ लो सैलरीड लोग रहते हैं, हाई सैलरीड हैं, या वो जो लोकेशन है वो कैसे है, तो this depend upon the scope. तो ये फर्स्ट स्टेप है। सेकंड स्टेप हमारे पास क्या है कि हाउस होल्ड बजटिंग इंक्वायरी। अब स्टूडेंट Household budgeting inquiry and its weights. अब the next step is to conduct a household budgeting inquiry of the category of people concerned in order to determine the goods and service to be included in the construction to derive weights to be attached to them. हमने क्या करना है, उन हाउस होल्ड बजटिंग जो हमने फाइंड किया है कि कैटेगरी ऑफ पीपल है उनका हाउस होल्ड बजट देखना है, उसकी इंक्वायरी करनी है, ठीक है। हमारे पास जो कैटेगरी ऑफ पीपल है, कैटेगरी ऑफ पीपल जो भी हम सेलेक्ट कर रहे हैं, हमने क्या देखना है कि उसका जो हाउस होल्ड बजटिंग सिस्टम है ना उसकी इंक्वायरी करनी है। अब हाउस होल्ड बजटिंग इंक्वायरी में हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि सबसे पहले हम देखेंगे कि number of incomes, income earners कितने हैं, ठीक है। इनकम अर्नर्स, आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि जिस सोसाइटी में इनकम अर्नर्स ज़्यादा होंगे या जिस घर में अगर इनकम अर्नर्स ज़्यादा हैं तो वो लोग ज़्यादा स्पेंड करेंगे और वो अच्छा अपना लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो अच्छा रखेंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो इनकम अर्नर्स हैं वो देखने हैं, ठीक है। फिर हमने क्या करना है कि स्पेंडिंग देखनी है कि वो चीज़ों पे स्पेंड कितना करते हैं, ठीक है, उनकी सेविंग मालूम करनी है। तो that's all including in the household budgeting inquiry कि हमने वो जो कैटेगरी ऑफ पीपल है ना मेन उनकी हमने देखना है कि <coughs> इंक्वायरी करनी है कि उसमें क्या आता है कि इनकम अर्नर्स कितने हैं, वो सेविंग कितने करते हैं, स्पेंड कितना करते हैं, तो that's including in the income. अच्छा student, the inquiry of the household consumption survey should therefore include question to the family size. अब देखें इसमें क्वेश्चन कुछ वो इंक्लूड करते हैं जिसमें वो फैमिली साइज़ के बारे में पूछते हैं, इनकम के बारे में पूछते हैं, नंबर ऑफ अर्नर्स पूछते हैं, quality and quantities of goods या money spend on the under various heading such as a food, beverages, clothing and these. अब स्टूडेंट इसमें हमें क्या कहते हैं कि जो हाउस होल्ड बजट इंक्वायरी है ना, इसमें हमने ये तो फाइंड करना होता है। फिर हम देखते हैं कि जो हमारे पास क्वालिटी ऑफ गुड्स है वो कौन सी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। Quality, quantity, these all included in the question of household budgeting inquiry. अब स्टूडेंट हम ये हाउस होल्ड बजटिंग इंक्वायरी करते कैसे हैं, क्योंकि अगर हमने एक सोसाइटी लिया है, एक बहुत बड़ा एरिया हम रिकवर कर रहे हैं, तो हमारे पास क्या हो जाता है कि वहाँ हर घर में इंक्वायरी करना हमारे लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, we are using the method of sampling. हम क्या करते हैं, सैम्पलिंग का मेथड यूज़ करते हैं। सैम्पलिंग का हमारे पास क्या होती है कि हम कहते हैं sample is the part of the population होता है। कि सैम्पलिंग हम कैसे यूज़ करते हैं कि हम मुख्तलिफ़ एरियाज़ को डिवाइड करके उनमें से कुछ घर चूज़ कर लेते हैं जिन पे हम उनसे पूछते हैं कि आपके फैमिली का साइज़ क्या है, आपके इनकम ऑफ अर्नर्स कहते हैं, आप कैसे क्वालिटी की चीज़ यूज़ कर रहे हो, या आपके पास जो क्लॉथिंग है, फ्यूल है, सेविंग है एंड कंजम्पशन जो आप चीज़ें यूज़ करते हो वो आपके क्या हैं। तो जब हम मुख्तलिफ घरों में से ले लेते हैं सैम्पलिंग, सैम्पल के तौर पे एज ए सेलेक्ट कर लेते हो, हमारे को बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आ सकती है, तो हाउस होल्ड बजट इंक्वायरी है वो पॉसिबल हो जाती है। अच्छा, piece data student, it's a price data, piece data mean price data, ठीक है। अब ये हमारे पास क्या करता है, third step is to collect the data on consumption prices of goods and service include in the basket.
हमारे पास क्या है, collect data consumer price of goods. हमने क्या इसमें करना होता है कि जो कंज्यूमर, कंज्यूमर कौन होते हैं, जो यूज़ कर रहे हैं चीज़ों को, consumer price of data. तो जो कंज्यूमर हमारे पास हैं वो जो चीज़ें कंज्यूम कर रहे हैं, जैसे कि वो खाने फूड पे कितना कंज्यूम कर रहे हैं, फ्यूल पे कितनी अपनी कंजम्पशन लगा रहे हैं, क्लॉथिंग पे कितना कर रहे हैं, तो जो प्राइस डेटा है, हमने प्राइस डेटा की इंफॉर्मेशन लेनी है। It's the next step, third step, we can say it's a third step of the consumer price index number. It's a piece data. Piece data में क्या है, the third step is to collect the data on consumption, consumer price of goods and services include in the basket. जो आपकी बास्केट में जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज इंक्लूड है, आपने उन थिंग्स uh, के आपने क्या करना है, प्राइजेस, कंज्यूमर प्राइजेस मालूम करनी है। Last one, computation of the index. <clears throat> अब student, computation of the index is the most important कि आपने इसको कंप्यूट कैसे करना है, आपने इसको फाइंड कैसे करना है। तो we have the two method है हमारे पास, कौन कौन से मेथड है वो मैं आपको बता दूँ। It's a last step. तो ये हमारे पास क्या है, लास्ट स्टेप है जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं इस टॉपिक का कि हमने इसको कैसे फाइंड करना है। कंप्यूटेशन ऑफ इंडेक्स, जो consumer price index number है, कंप्यूटेशन ऑफ इंडेक्स। अब student we have two method, ठीक है, हमारे पास क्या है, दो मेथड है। फर्स्ट हमारे पास क्या है कि हम कहते हैं एग्रीगेट एक्सपेंडिचर मेथड। हमारे पास क्या है, एग्रीगेट एक्सपेंडिचर मेथड। सेकंड हम कहते हैं कि हमारे पास household budget method है। हमारे पास क्या है, household, household budget method. अब स्टूडेंट हमारे पास कंप्यूटेशन ऑफ इंडेक्स में कितने मेथड हैं, एक तो है एग्रीगेट एक्सपेंडिचर, सेकंड हमारे पास हाउस होल्ड बजट। अब इसमें क्या होता है स्टूडेंट कि हम आ, अपनी जो क्वांटिटी है उसको एज अ बेस पीरियड ले लेते हैं। तो जो हमारे पास फार्मूला होता है ना फॉर द यूजिंग, हम कहते थे laspreyes प्राइस index number, वो फार्मूला यहाँ हमारे पास यूज़ होता है फॉर फाइंडिंग, हम कहते हैं कि consumer price index number. तो जो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर्स है उसमें हम क्वांटिटी को क्या करते हैं, फिक्स कर लेते हैं। नॉट हमारे पास क्या होता है, फिक्स क्वांटिटी होती है ना कि आपने उस क्वांटिटी के साथ आपने फिर अदर ईयर्स की जो क्वांटिटी है उनको कंपेयर करना है। तो जो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर्स है आप उसमें ये फार्मूला लगाते हो और अपनी वैल्यूज़ को consumer price index number के लिए फाइंड कर सकते हो। अच्छा स्टूडेंट, अच्छा हाउस होल्ड बजटिंग के लिए कौन सा फार्मूला होता है? अगर हम हाउस होल्ड बजटिंग के लिए कहेंगे कि हमारे पास जो फार्मूला है तो वो हमारे पास क्या होता है, summation of W multiply by I and summation of W. अच्छा अब इसमें डब्ल्यू क्या है स्टूडेंट?
डब्ल्यू है पी नॉट क्यू नॉट, ठीक है। मीन प्राइस भी फिक्स है वेट्स में एंड क्यू क्वांटिटी भी फिक्स है, क्योंकि जो हमने पढ़ा था कि हाउस होल्ड बजटिंग इंक्वायरी, तो हमारे पास क्या होता है, हम कहते हैं कि क्वांटिटी हम अपनी फिक्स रख लेते हैं, प्राइस भी फिक्स रख लेते हैं, फिर जो अदर पीरियड्स हैं उनके साथ उनको कंपेयर करते हैं। और आई हमारे पास क्या है, हम कहते हैं कि कंज्यूमर जो प्राइस index number है समेशन ऑफ पी नॉट, तो ये हमारे पास क्या है, हमारे पास आई आ जाता है। तो आपके पास जो आप कहते हो कि आ, हमारे पास जो वैल्यूज़ आ रही हैं, सॉरी इसको हम कहेंगे मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड भी करेंगे ना, आ, हाँ जी, मल्टीप्लाई आई जो है वो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड भी आएगा। तो ये आई आप इस फार्मूले के तहत फाइंड करोगे, डब्ल्यू आप इससे फाइंड करोगे, आप इनको मल्टीप्लाई करोगे और आपके पास आंसर आ जाएगा। और ये इंशाल्लाह जो हम consumer price index number है इनके लिए डेटा लेके एग्जांपल लेके सॉल्व करेंगे। ये तो हमने एक थ्योरेटिकली पढ़ा है बट प्रैक्टिकली भी हम सॉल्व करके बताएंगे। अच्छा स्टूडेंट, अब ये तो हमारे पास हो गया डिस्कशन जी consumer price index number क्या है, अगर हमने consumer price index बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे, और जो अगर हम ये तो थ्योरेटिकल पढ़ा है, अगर प्रैक्टिकल पढ़ेंगे तो हम उसको कैसे फाइंड करेंगे, ये चीज़ें तो हमने फाइंड कर ली। अब हमारे पास ड्रॉबैक्स क्या हैं इसके, हमारे पास ड्रॉबैक्स या आप कहते हो शॉर्ट कमिंग्स क्या हैं, ड्रॉबैक्स इसके ड्रॉबैक्स तो वो हमारे पास क्या हैं consumer price index number के। स्टूडेंट फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम कहते हैं कि it is practically difficult to clarify separate one category of people from another. सबसे पहली जो है कि हम मेरे पास क्या होता है कि डिफ़िकल्ट होता है, difficult separate category category of people कि हमारे पास देखिए स्टूडेंट, अगर हम कोई भी कैटेगरी ले रहे हैं of the people, it's mean कि उसमें जितने भी लोग हैं उनकी ना तो सेविंग एक जैसी होगी, ना तो उनकी कंजम्पशन एक जैसी होगी, ना वो एक जैसा हो सकता है। कुछ लोग जो हैं वो एजुकेशन पे ज़्यादा स्पेंड करते हो, सेविंग कम करते हो, कुछ सेविंग ज़्यादा करते हो, एजुकेशन पे कम खर्चे हो, कुछ फूड पे, कुछ क्लॉथिंग पे ज़्यादा खर्च करते हो। तो हमारे पास मुश्किल जो सबसे पहला ड्रॉबैक है, हम कहते हैं कि it is practically difficult to clearly separate one category of people from another, कि हम एक कैटेगरी को, या हम कहते हैं कि हमारे पास लो सैलरीड हैं, लो इनकम है, या लो कंजम्पशन है, लो सेविंग पीपल्स जो हैं, तो जो कैटेगरी ऑफ द पीपल है उसको सेपरेट करना सबसे डिफ़िकल्ट काम है इन प्रैक्टिकली, ठीक है। बोल तो हम देते हैं बट प्रैक्टिस करना is too much difficult. Then second आप कहते हो कि as the construction of consumer price index number involve the sampling of goods and service, sampling errors and bias may affect indices. अब हमारे पास क्या है, sampling error, sampling errors affect indices. अब स्टूडेंट हमने जब पढ़ा था हाउस होल्ड बजटिंग इंक्वायरी, तो हमने क्या पढ़ा था, we use the method of sampling. Sampling क्या होता है कि sample is the part of the population होता है। जो आपकी पॉपुलेशन है उसमें से आप कुछ कैटेगरी ऑफ पीपल या हाउस होल्ड जो है वो सिलेक्ट कर लेते हो और उन पर आप इंफॉर्मेशन उनसे हासिल करते हो। तो जो सैम्पलिंग है उसमें हमारे पास क्या होता है कि एरर्स आ जाता है, ठीक है। तो एरर जो है वो फुल डेटा को क्या करता है, अफेक्ट करता है। तो जो हमारे इंडाइसेस हैं जो हम सेलेक्ट कर रहे हैं उनमें हमारे पास क्या हो जाता है, एरर आ जाता है, using the sampling method. Third हमारे पास जो हम कहते हैं कि in the case of certain goods it is difficult to collect prices actually needed, ठीक है। अब हमारे पास क्या है कि difficult, difficult prices, collect prices, collect prices we needed. अच्छा, इसकी मैं एक एग्जांपल दे देती हूँ। वो कहते हैं कि it is difficult to collect prices we needed. अब देखें, अगर हमने क्लॉथ की हमने ली है प्राइस, हम किसका डेटा कलेक्ट करें कि आपकी जो कंजम्पशन है, जो कंज्यूमर है, वो कितना कंज्यूम कर रहा है ऑन द क्लॉथिंग, कि वो कितना यूज़ कर रहा है अपनी मनी को क्लॉथ पे, ठीक है। But we are taking only cloth, cloth money, ठीक है, हम टेलर्ड क्लॉथ नहीं लेते, ठीक है, टेलर्ड क्लॉथ कि हम बात कर रहे होते हैं सिर्फ कपड़े की, कि हमने जी बाज़ार से कपड़ा ले आया तो जो लोग हैं वो इतने कपड़े, लेकिन हमने बात कभी भी नहीं की कि सिले सिलाए कपड़े, क्योंकि देखें जब कपड़ा हम लेंगे तो यकीनी बात है उसको हमने सिलाना भी है, टेलर के पास भी जाना है, ठीक है। तो हम प्राइस ले लेते हैं क्लॉथ की बट नॉट इंक्लूड करते हैं टेलर प्राइस। तो ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि difficult collect prices we actually needed, कि एक्चुअली जो हमें प्राइस नीड है हम वो कलेक्ट नहीं करते हैं और दूसरी कलेक्ट करते रहते हैं। तो जो क्लॉथ की मैंने एग्जांपल दे दी है कि हम क्लॉथ की तो ले लेते हैं प्राइस, ठीक है, लेकिन हमें सिर्फ हमने क्लॉथ लेके रखना तो नहीं है संभाल के, उसको सिलवाना है, पहनना है, तो जो उसके ऊपर का खर्चा होता है एक्चुअली जो हमें नीडेड प्राइस होती है वो हम नहीं लेते हैं। तो ये हमारे पास क्या होता है, थर्ड ड्रॉबैक है। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास क्या है, it is difficult to eliminate the effect of changes in quality and grade of goods and service and purchase. तो हमारे पास क्या होता है कि हम कहते हैं difficult to eliminate changes of goods and quality, changes of goods and quality. अब स्टूडेंट ये वर्ड क्यों आ जाते हैं, देखें हम एक बेस पीरियड को फिक्स कर लेते हैं consumer price index number में, बट आप कहते हो कि टाइम टू टाइम क्या होता है, हमारे पास गुड्स चेंज होती हैं, उनकी क्वालिटी चेंज होती है, सब्सटीट्यूट हो जाती हैं गुड्स, तो वो चीज़ हम इसमें जो है काउंट नहीं करते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है of the consumer price index number का। देन फिफ्थ है, during the course of household budgeting inquiry the piece of the goods and service and their demand may change and commodities. हाँ, ये हमारे पास है कि हमारे पास जो प्राइस गुड्स ऑफ सर्विसेज की जो डिमांड है, गुड्स एंड सर्विसेज की जो डिमांड है वो चेंज होती है। आप स्टूडेंट इसकी मैं एक एग्जांपल देती हूँ, छोटी सी एग्जांपल दे देती हूँ। जिस तरह आप कहते हो कि आपने जी आ, समर आ गया है, ठीक है, गर्मियाँ आ गई हैं, सर्दियाँ आ गई हैं, आपने उनमें, ठीक है, हमारे जो कंज्यूमर्स हैं उनकी डिमांड्स चेंज हो जाएंगी, ठीक है। हो सकता है गर्मियों में वो लॉन के कपड़े ज़्यादा यूज़ करें, सर्दियों में वो हो सकता है स्वेटर्स वगैरह पे ज़्यादा खर्च करें, इतना कपड़ों पे नहीं जितना वो अदर चीज़ों पे खर्च करें। तो जो हमारे पास गुड्स एंड सर्विसेज की जो डिमांड है ना वो चेंज होती रहती है consumer price index number में, बट हम उसको इंक्लूड नहीं करते। तो ये भी हमारे पास एक शॉर्ट कमिंग है of the consumer price index number की। तो हमारे पास क्या होता है कि during the course of household budgeting inquiry the Price of the goods and services and their demand may change. Some commodities may change in quality and other are disappear and some new goods may enter in the market. कि हमारे पास उस अरसे में हो सकता है बहुत सारी कमोडिटीज़ जिनकी हम प्राइजेस नोट कर रहे हैं, ठीक है, वो डिसअपियर ही हो जाए, उसकी जगह सब्सटीट्यूट आ जाए, कुछ न्यू मार्केट्स में चीज़ें इंटर हो जाए, तो that's not included in the consumer price index number. जो कि हम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स लेते हुए इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखते, तो ये भी हमारे पास एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। अब स्टूडेंट लास्ट वन जो हमारे पास है, हम कहते हैं the consumer price indices can not be use for comparing the price changes in consumption goods and service in two localities and in two household in the same locality as no consumption not precisely the same basket of goods and service. अब हमारे पास क्या है कंपेयरिंग में, कंपैरिजन में, देखें कंपेयरिंग वाली बात आ गई ना कि no two household no two आप लोकेलिटी में, कि अगर आप लोगों का कंपैरिजन कर रहे हो कि they have the same spending, they have the same saving, तो इट्स नॉट पॉसिबल है। ये आपको गलत इन्फॉर्मेशन देगा कि अगर आप एक लोकेलिटी में से अगर दो हाउस भी सिलेक्ट कर लेते हो तो उनकी भी जो कंजम्पशन होगी, उनकी जो सेविंग होगी वो क्या होगी, इनकम होगी, डिफरेंट होगी, ठीक है। हो सकते हैं कुछ लोग विजिट करना, मुख्तलिफ जगहों पे जाना ज़्यादा पसंद करते हो, कुछ लोग घरों में रहना पसंद करते हो। अब उनकी सेविंग तो ज़्यादा है ना, वो कम खर्च करेंगे, दूसरे ज़्यादा खर्च करें। इस तरह कुछ क्लॉथिंग पे ज़्यादा खर्च करते हो, कुछ कम करते हो, कुछ फूड पे ज़्यादा खर्च करते हो। तो इन द वन लोकेलिटी में अगर हम कहते हैं कि दो हाउस होल्ड भी ले रहे हैं तो they have not the same consumer consumption, तो जो consumer price index number है वो यहाँ आके फेल हो जाते हैं। स्टूडेंट ये तो हमारे पास थे drawbacks of the consumer price index number. इंशाल्लाह कल हम इसको प्रैक्टिकली डेटा लेके सॉल्व करेंगे कि जो मेथड हमने डिस्कस किए हैं उनको प्रैक्टिकली हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आई होप कि आपको मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। स्टूडेंट मुझे अपनी लाजिम बताया कि कमेंट में कि मैंने कैसा पढ़ाया है, क्या आपको समझ आ रहे हैं। अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो भी आप मेरे साथ कमेंट में डिस्कस कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट आज का जो हमारा टॉपिक है index number का लास्ट टॉपिक है, जिसमें हमने पहले थ्योरी डिस्कस की थी कि consumer price index number क्या है, जिसमें हमने मेथड पढ़े थे, उनके मेन स्टेप्स पढ़े थे कि वो कैसे बनाए जाते हैं, जिसमें स्कोप पढ़ा था, आ, हमने एलोकेशन ऑफ वेट्स पढ़ा था, हाउस होल्ड बजट इंक्वायरी पढ़ा था, पीस डेटा पढ़ा था एंड कंप्यूटेशन पढ़ा था ऑफ द index number. अच्छा, अब जो कंप्यूटेशन हमने पढ़ा था कि हम उसे कैसे कंप्यूट कर सकते हैं, उसमें हमने टू मेथड पढ़े थे। एक तो हमने क्या पढ़ा था, aggregate expenditures and household budget method. अब स्टूडेंट हमारे पास ये जो दो मेथड थे इनके फार्मूलाज क्या थे वो मैं आपको लिख देती हूँ। देखिए एग्रीगेट एक्सपेंडिचर्स जब भी हमने consumer price index number find करना है, it's a most important topic student. यहाँ से जो index number में से जो है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन जो एग्जाम्स में आते हैं, तो ये एग्जाम्स के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट आपका कह सकते हो कि टॉपिक है। अच्छा, अब हमारे पास जो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर्स होता है, हम क्या लिख रहे हैं, aggregate expenditures expenditure method. अब जो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर्स मेथड है स्टूडेंट, उसका फार्मूला हमारे पास क्या है? Summation of P N, summation of P naught, Q naught and Q naught multiply by 100। It's a formula of aggregate expenditures method. जो सेकेंड हमारे पास household budget inquiry method है, उसका फार्मूला क्या है हमारे पास? Household budget inquiry method. तो ये जो हमारे पास फार्मूला है इसको हम कहते हैं P O N summation of W multiply by I N summation W. अब इसमें हमारे पास वेट क्या है? वेट होता है फिक्स, जिसमें आपकी प्राइस भी फिक्स होती है और क्वांटिटी भी फिक्स होता है। आई हमारे पास क्या है? Price index number P N summation of P naught multiply by 100। ये हमारे पास क्या है? index number है, प्राइस index number. अब स्टूडेंट हमारे पास जो क्वेश्चन गिवन है in which we have the commodities, we have the four commodities हैं। कौन सी हैं? Wheat, rice, sugar and ghee. And quantities, uh, की जो हमारे पास इंपॉर्टेंस है वो हमारे पास गिवन है उस कमोडिटीज़ की, वो क्या है? 25, 10, 12, 4। अब हमारे पास क्या है कि हमें पी नॉट भी गिवन है क्वेश्चन में, पी वन भी गिवन है। आपको जब भी ये क्वेश्चन आएगा तो आपको ये जो, अ, इंफॉर्मेशन होती है ये आपको ऑलरेडी रिक्वायर्ड होती है इन दी क्वेश्चन। तो आपने सिर्फ जो आगे चीज़ें फाइंड करनी वो मैं आपको बताऊंगी। अब स्टूडेंट उन्होंने खुद हमें क्वेश्चन में बता दिया था कि आपने 1990 जो ईयर्स है उसको आपने 1994 के लिए बेस ईयर लेना है, ठीक है। तो इट्स मीन जो 1919 है हमारे पास वो हमारे पास क्या है, P naught as a base period consider कर रहे हैं। 1994 जो है वो हमारे पास क्या है, करंट ईयर है, करंट ईयर। अब देखिए स्टूडेंट हमें प्राइजेस गिवन है, क्वांटिटी गिवन है, सिंपली हमने क्या करना है, अपनी जो कैलकुलेशन है उसको हमने बनाना है। देखिए स्टूडेंट कैलकुलेशन आप कैलकुलेटर के ज़रिए कर सकते हो, मैं सिर्फ आपको मेथड समझाऊंगी और कैलकुलेशन मैंने ऑलरेडी की होती है वो मैं आपको लिख दूँगी। अब देखिए स्टूडेंट यहाँ हमारे पास क्या है, पी एन है, तो it's mean we have the 1 year P one, P, uh, summation of P one Q naught, summation of P naught Q naught. तो फर्स्ट रिक्वायरमेंट हमारे पास क्या है कि हमें P naught and Q naught find करना है, जो कि इसमें भी रिक्वायर्ड है aggregate expenditure method and household budget method में भी रिक्वायर्ड है। अच्छा स्टूडेंट अगर आपको एक्सपे-, अ, एग्जाम्स में कह दिया जाता है, आपके पास कोई क्वेश्चन आता है जिसमें आपको कहते हैं कि आपने, अ, कंज्यूमर प्राइस CPI मालूम करना है but the method of aggregate expenditure method, तो यू यूज़ दिस मेथड, ठीक है। अगर आपको ये कहा जाता है कि हमने household budget method को यूज़ करते हुए CPI मालूम करना है तो you can use this method, okay. तो पहले हम इसको सॉल्व करते हैं। तो हमारे, हमें क्या चीज़ रिक्वायर्ड है, P naught and Q naught. अब देखें student we have the P naught price, हमारे पास जो बेस ईयर की प्राइस है या बेस ईयर क्वांटिटी है, बोथ आर गिवन। ये देखिए हमने क्या करना है, सिर्फ इनको मल्टीप्लाई करना है। 25 को मल्टीप्लाई 1.25, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, 31.25। अब हमने थ्री पॉइंट डबल ज़ीरो को मल्टीप्लाई करना है by the ten, we have thirty point double zero. Two point five zero को मल्टीप्लाई करना है 12, तो we have thirty point double zero and this one is eight point double zero. अब इसका सम करो तो जो हमारे पास समेशन आएगा 99.25।
सेकंड हमें क्या चीज़ रिक्वायर्ड है इस फार्मूले के लिए, हमें P one multiply by Q naught चाहिए। हमें क्या चाहिए, P one and Q naught. अच्छा स्टूडेंट, एक इसमें आपने एक चीज़ याद रखनी है कि अगर हमें फार्मूला एग्जैक्ट पता है, ठीक है, देखिए ये तो फार्मूला हमने क्या पढ़ा था, लास्पेयर में भी पढ़ा था, तो लास्पेयर का जो फार्मूला है वो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर मेथड का भी फार्मूला है। अगर आपको फार्मूला सही तरीके से पता है तो कैलकुलेशन आपके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, सिंपल आपने मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए पी वन को आपने मल्टीप्लाई करना है क्यू नॉट से, मतलब 25 को मल्टीप्लाई करना है 1.50 से, 10 को मल्टीप्लाई करना है 3.75 से, 12 को इससे मल्टीप्लाई दिस वन। तो ये मैं मल्टीप्लाई करती हूँ, जो मेरे पास आंसर आ रहे हैं मैंने ऑलरेडी सॉल्व करके लिखे हुए हैं, मैं सिर्फ आपको कैलकुलेशन लिख देती हूँ क्योंकि ये कोई करना मुश्किल नहीं है स्टूडेंट, आप इसको कैलकुलेटर पे अपने आ, कर सकते हो सॉल्व। तो जब हम इसका सम करेंगे, इसको प्लस करेंगे, जमा करेंगे तो हमें 124 है। इट्स मीन जो हमें रिक्वायरमेंट रिक्वायर्ड थी वो हम पूरी कर रहे हैं, ठीक है। अगर मैं अब मैं क्या कहती हूँ, सब्सटीट्यूट करती हूँ the values in the formula, तो मेरे पास क्या आ जाती हैं, summation of P one and Q naught क्या है, P one and Q naught का समेशन हमारे पास है, सम गिवन है, वो क्या है 124। इसी तरह हमारे पास पी नॉट क्यू नॉट का सम गिवन है, हमारे पास क्या है 99.25 मल्टीप्लाई बाय 100। तो जब आप इसे सॉल्व करोगे तो आपको जो आंसर आएगा वो आएगा 124.93। अच्छा स्टूडेंट, इस आंसर का क्या मीन है कि we are taking the 1990 as a base period and we are comparing 1994 with the base year. हम बेस ईयर के साथ उसको कंपेयर कर रहे थे, तो जो हमारे पास रिजल्ट आया उसका ये मतलब है कि आपकी जो वैल्यूज़ हैं वो 24.93% जो है इस ईयर में बढ़ी हैं। आपने 1990 से 1994 में जो प्राइस इंक्रीज़ हुई हैं तो वो हमारे पास कितनी हुई हैं, 24.93 हुई हैं। और ये आपके पास कैसे आया, आपने 100 में से माइनस किया 124.93 को, जो आपके पास माइनस करके जो डिफरेंस आया है, तो इट्स मीन इतनी प्राइस आपकी इन ईयर्स के दरमियान बढ़ी है। अच्छा स्टूडेंट, सेकंड मेथड हमारे पास क्या है, देखिए उसमें हमें क्या रिक्वायर्ड है, एक तो वेट, वेट हमारे पास क्या है, P naught Q naught and all these requirement are given, ये हमारे पास गिवन। नेक्स्ट जो हमने फाइंड करना है वो क्या करना है, P one P naught multiply by hundred करना है हमने, ठीक है। तो वो मैं आपको इधर करके बता दूँगी। अब हमने ये चीज़ तो फाइंड कर लिया, आपके पास पी नॉट ये भी गिवन है, आपने जो फाइंड करना है P one P naught multiply by hundred करना है। अब स्टूडेंट जब आप ये सॉल्व करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, 120, 125, 120 and 162 and we have the sum of 527। अच्छा स्टूडेंट, ये हमने फाइंड कैसे किया इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। P one mean price of the current year divided by P naught, both are given in the question. हमें पी वन भी गिवन है, price of the current year भी गिवन है और price of the base year भी गिवन है। तो हमने क्या लिखना है, 1.50 divided by 1.25 multiply by 100, 3.75 divided by 3.00 multiply by 100। तो इस तरह हमने ये सॉल्व किया, 120, 125, 120, 162 and total sum is 525। अब सिंपली स्टूडेंट आपने क्या करना है, कि हमने लिखना है। देखिए हमारे पास वेट्स भी गिवन है और आ, हमारे पास I index number, price index number भी गिवन है। तो हम किसको मल्टीप्लाई करेंगे, हम करेंगे जी one twenty four multiply by five twenty seven and weights हमारे पास क्या गिवन है, सम इसका वन ट्वेंटी फोर। जब आप इसको करोगे, सम करोगे इन दोनों का, पहले इनको मल्टीप्लाई करोगे फिर हम समेशन जाए, तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा five two three zero four point seven five divided by ninety nine point two five. तो जो आंसर आएगा वो आएगा फाइव ट्वेंटी सेवन। तो ये आपका क्या आ जाता है, आंसर आ जाता है by the household budget inquiry. Student सिर्फ और सिर्फ आपने कैलकुलेशन में आपकी मिस्टेक हो जाती है, मैं बोर्ड पे भी करा रही होती हूँ, हम जल्दी में कर रहे होते हैं, आपने जो चीज़ समझनी है वो आपका क्या है, मेथड। अगर आपको मेथड आता है, आपको फार्मूलाज फिक्स पता है, तो इट्स मीन आपको कोई भी डिफिकल्टी नहीं है। अब consumer price index number हम थ्योरेटिकली पहले डिस्कस कर चुके हैं पिछली वीडियोस में। Aggregate expenditure and household budget method अगर आपको पेपर में सॉल्व करने के लिए आ जाता है by the practice in practical level.